Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे मैथ्स के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका, पाँच और तीस का तृतीय अनुपाती क्या होगा? ठीक है दोस्तों, देखिए सबसे पहले मैं इसमें एक बात बता दूं, अगर इसमें आपसे पूछा जाए क्या मध्यानुपाती, ठीक है दोस्तों, देखिए मध्यानुपाती निकालने के लिए क्या होता है, ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी कर देंगे, आपका क्या निकलेगा, मध्यानुपाती, ठीक है, ए प्लस बी करेंगे और उस पर क्या कर देंगे दोस्तों, अंडर रूट में ए बी कर देंगे। इसे कहते हैं मध्यानुपाती या फिर द्वितीय अनुपाती, ठीक है, मध्यानुपाती कहते हैं और द्वितीय अनुपाती भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब आपसे क्या पूछा गया, तृतीय अनुपाती। तो तृतीय अनुपाती कैसे निकालते हैं, बी का स्क्वायर बटे में ए, ये होता है दोस्तों आपका तृतीय अनुपाती निकालने के लिए, ठीक है, बात समझ में आ गई, उम्मीद करता हूं सबकी समझ में आएगा। मध्य अनुपाती या फिर द्वितीय अनुपाती पूछा जाएगा तो ऐसे सॉल्व करना है, अगर तृतीय अनुपाती पूछा जाएगा तो ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। अब यहाँ पर दो संख्या हैं, तो पहली संख्या क्या हो जाएगी आपकी ए, दूसरी क्या हो जाएगी दोस्तों बी हो जाएगी, बात क्लियर है। तो हमें तृतीय अनुपाती पूछा है तो बी का क्या करेंगे स्क्वायर, तो आप यहाँ पर बी का स्क्वायर करेंगे, बटे में क्या आ जाएगा ए। बी कितना है आपका तीस है, ठीक है, तो तीस का स्क्वायर का मतलब क्या करेंगे, इसे तीस गुणे तीस लिख सकते हैं, क्लियर है। बी का स्क्वायर करेंगे मतलब तीस का स्क्वायर को तीस गुणे तीस लिख सकते हैं, बटे में क्या आ जाएगा ए, ए कितना है दोस्तों पाँच है, इसी को सॉल्व कर लीजिए, पाँच से कटेगा पाँच छिक्के तीस, छः का कर दो मल्टीप्लाई, ये जीरो लास्ट में आ जाएगा, छः तेई कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो एक सौ अस्सी आ गया आपका तृतीय अनुपात। सी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा, क्लियर है। अगर आप इसमें क्या करते, मध्य अनुपात निकालते, ठीक है दोस्तों, क्या करते, मध्य अनुपात निकालते तो इस ट्रिक से निकालते। बात क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रही है बात, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, क्लियर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी राशि पर चार वर्षों का साधारण ब्याज उस राशि का एक बट्टा पाँच है, वार्षिक ब्याज की दर है। दोस्तों आपसे पूछा क्या गया है, वार्षिक ब्याज की दर, तो यहाँ पर आपको राशि नहीं पता है कितनी है, तो उस राशि को आप कितना मान लेंगे दोस्तों, सौ मान लेंगे। जब आपको कोई राशि नहीं पता है तो उस राशि को कितना मान लेंगे आप, सौ मान लेंगे, ठीक है। अब आपने राशि को कितना मान लिया, सौ, तो उस राशि का एक बट्टा पाँच का का मतलब क्या होता है दोस्तों, मल्टीप्लाई, राशि का एक बट्टा पाँच, तो राशि कितनी है सौ, राशि का एक बट्टा पाँच, तो एक बट्टा पाँच लिख लेंगे।
वार्षिक ब्याज की दर हमें ज्ञात करनी है, तो पाँच से काट दो, सौ को कितनी बार कटेगा दोस्तों, बीस बार। बीस का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो बीस ही रहेगा। तो ये कितना निकल के आया है दोस्तों, बीस परसेंट। बीस परसेंट तो आपके ऑप्शन में भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, आपकी दर निकल के आई है बीस परसेंट और बीस परसेंट ऑप्शन में नहीं है, तो सही आंसर क्या होगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पर बीस परसेंट है, कितने वर्ष का, चार वर्ष का। हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किया है किससे सॉल्व किया है, चार वर्ष के से। ठीक है, क्योंकि एक बट्टा जो पाँच है वो कितने का है, चार वर्षों का। जब चार वर्ष बराबर बीस परसेंट दोस्तों, तो एक परसेंट बराबर कितना, एक परसेंट बराबर हो जाएगा आपका पाँच परसेंट। तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपका सही आंसर। बात समझ में आई दोस्तों? किसी राशि पर चार वर्षों का साधारण ब्याज उस राशि का एक बट्टा पाँच है, राशि नहीं पता कितनी है, हमने सौ मान ली, तो सौ का कितना, एक बट्टा पाँच है। ठीक है, तो पाँच से काटा बीस बार, बीस एकम बीस, बीस परसेंट आ गया चार वर्षों का। जब चार वर्ष बराबर बीस परसेंट, तो एक वर्ष बराबर कितना होगा, पाँच परसेंट होगा। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं सबकी समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक घड़ी दो सौ रुपये में बेचने पर उतने ही प्रतिशत लाभ होता है जितना उस घड़ी का क्रय मूल्य है। घड़ी का क्रय मूल्य है। देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात समझिए, जितना परसेंट लाभ होता है जितना घड़ी का क्रय मूल्य है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, प्रतिशत लाभ बराबर क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, क्रय मूल्य हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, जितने रुपए की वस्तु है उतने ही परसेंट का लाभ। मान लीजिए आपकी वस्तु बीस रुपए की है तो बीस परसेंट का ही लाभ हो रहा है। वस्तु अगर मान लीजिए आपकी चालीस की है तो चालीस परसेंट का ही लाभ। वस्तु अगर आपकी सौ रुपये की है तो सौ परसेंट का ही लाभ। ये चीज़ मैं कह रहा हूँ, ठीक है। जितने रुपए की आपकी वस्तु हो उतने ही परसेंट का लाभ हो या फिर उतने ही परसेंट की हानि हो। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप प्रतिशत हानि समझ लीजिए, क्लियर है, प्रतिशत हानि बराबर भी क्रय मूल्य होगा, क्लियर है। अगर आपका क्रय मूल्य बीस रुपये है तो बीस परसेंट की ही हानि हो, क्रय मूल्य पचास रुपये है तो पचास परसेंट की ही हानि हो। ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं आप, विक्रय मूल्य जो दिया गया है वो लिख लीजिए कितना है, दो सौ रुपये है, क्लियर है। इसके ऐसे फैक्टर कीजिए जिनके बीच का अंतर कितना आए, दस आए। तो आप यहां पर बीस गुणे दस करेंगे तो इनके बीच का अंतर कितना आ जाएगा दोस्तों, दस आ जाएगा, ठीक है। और बीस गुणे दस कितना होता है, दो सौ होता है। आपको जो विक्रय मूल्य दिया गया है उसके ऐसे फैक्टर करने हैं जिनके बीच का अंतर दस आ जाए। आ गया दोस्तों। अब देखिए किसकी बात हो रही है इसमें, लाभ की बात हो रही है, लाभ प्रतिशत, ठीक है। तो लाभ की बात होगी तो जो आपने फैक्टर किए हैं उसमें जो छोटी संख्या है उसके आगे आप एक जीरो बढ़ा देंगे। छोटी संख्या दस थी, उसके आगे हमने एक जीरो बढ़ा दिया, सौ हो गया। तो सौ हो गया आपका सही आंसर। क्रय मूल्य कितना है, सौ रुपये है।
बात क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। अगर यहां पर हानि की बात होती तो हानि में क्या करते हैं, जो बड़ी संख्या होती है फैक्टर में, जैसे दो सौ रुपये आपका क्या है, दो सौ रुपये आपका विक्रय मूल्य है, इसके हमें फैक्टर करने हैं जिनके बीच का अंतर दस आ जाए तो बीस गुणे दस आएगा। जब लाभ की बात होती है तो छोटी संख्या के आगे जीरो बढ़ाते हैं, जब हानि की बात होती है तो बड़ी संख्या के आगे जीरो बढ़ाते हैं। बड़ी संख्या दोनों में क्या है, बीस, तो इसके आगे जीरो बढ़ाते अगर हानि की बात होती तो। लाभ की बात रहेगी तो छोटी संख्या के आगे जीरो बढ़ाएंगे, लाभ की बात होगी तो छोटी संख्या के आगे, और हानि की बात होगी तो बड़ी संख्या के आगे। बात क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं सबकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो अंकों वाली संख्या के अंकों का योग आठ तथा उनका गुणनफल बारह है, तो दो अंकों वाली संख्या में कितना अंतर होगा। क्वेश्चन को समझिए, दो अंकों वाली संख्या के अंकों का योग कितना है, आठ है। देखिए दो अंक वाली संख्या कोई, पहली संख्या ए मान लिया मैंने, दूसरी संख्या बी मान ली, और इनका योग कितना है, योग का मतलब प्लस करेंगे तो इनका योग कितना आता है आठ, और उनका गुणनफल कितना आता है बारह, मतलब ए और बी का गुणनफल कितना आता है बारह आता है। ठीक है, तो उन संख्याओं में कितना अंतर होगा ये पूछा गया। पहले तो हमें ये संख्या ही नहीं पता, तो इस बारह के हम ऐसे फैक्टर करेंगे, इस बारह के ऐसे फैक्टर करेंगे जिनका गुणा करने पर तो बारह आ जाए और प्लस करने पर आपका आठ आ जाए। ठीक है, तो देखिए अगर आप छः का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो छः दूने बारह होता है, बारह मिल गया, और आप इन दोनों को जोड़ देंगे तो छः और दो कितना मिल जाएगा, आठ मिल जाएगा। तो पहली संख्या क्या हो गई आपकी, आपकी ए कितनी हो गई दोस्तों छः, और बी कितनी हो गई दोस्तों आपकी दो हो गई। बात क्लियर है। तो ए की जगह आप छः रखेंगे, बी की जगह दो रखेंगे, दो का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, और यहाँ पर इसकी जगह छः रखेंगे, इसकी जगह दो रखेंगे, छः और दो कितना हो जाएगा आठ। बात क्लियर दोस्तों। आपसे क्या पूछा गया, दोनों संख्याओं का अंतर, तो आप दोनों का अंतर कर लीजिए, छः का दो का अंतर करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो चार आ गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर, बी ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गई बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका एक बटे root nine minus root eight minus एक बटे root eight minus root seven plus एक बटे root seven minus root six minus एक बटे root six minus root five plus एक बटे रूट फाइव माइनस का रूट फोर का मान क्या होगा। क्लियर दोस्तों, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब मैं आपसे कहूं कि इस क्वेश्चन में दो सेकंड से ज़्यादा का टाइम नहीं लगेगा। कैसे नहीं लगेगा आइए देख लीजिए। करते क्या हैं, जब आपको ऊपर में एक दिया गया हो, जब आपको ऊपर में दोस्तों एक दिया गया हो तो क्या करते हैं, पहली वाली संख्या लिखेंगे फर्स्ट, क्या है रूट नाइन प्लस का है दोस्तों, और लास्ट वाली लिखेंगे रूट चार किसका है? माइनस का है। क्लियर दोस्तों, माइनस का है। अगर माइनस का रहेगा तो प्लस ले लेंगे, अगर ये प्लस का रहेगा तो माइनस ले लेंगे। इतना काम करना है। समझ में आई दोस्तों बात? पहली वाली संख्या लेंगे और लास्ट वाली लेंगे। लास्ट वाली संख्या देखिए, पहली संख्या तो हमेशा प्लस की ही रहेगी, लास्ट वाली संख्या अगर माइनस है तो उसे प्लस कर लो, अगर प्लस है तो उसे माइनस कर लो। समझ में आ गई बात? अब रूट नाइन को जब सॉल्व करेंगे तो इसका वर्गमूल तीन निकल के आएगा, और रूट चार को सॉल्व करेंगे वर्गमूल दो निकल के आएगा, बीच में प्लस का साइन है, तीन और दो पाँच हो जाएगा। आ गया आपका सही आंसर। क्लियर है? C option. मैंने पहले ही कहा था इस क्वेश्चन में दो सेकंड से ज़्यादा का वक्त नहीं लगेगा। कंसेप्ट को समझ लीजिए, ठीक है दोस्तों। एग्जाम में आएगा तो देखकर ही आप उसे आंसर मार देंगे। क्लियर है? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि sine three x minus twenty बराबर cos three y plus twenty हो तो एक्स प्लस वाई बराबर क्या होगा? ये कह रहा है दोस्तों क्वेश्चन में। ये आपको पता है ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, लेकिन इसमें एक बात आपको पता है, नहीं पता तो सीखिए। देखिए दोस्तों, साइन थीटा बराबर क्या होता है दोस्तों? Cos alpha. Clear है? टेन थीटा बराबर क्या होता है दोस्तों? कॉट अल्फा। ठीक है दोस्तों, और सेक थीटा बराबर क्या होता है? Cosec alpha. Sine theta cos alpha के बराबर होता है और टेन थीटा कॉट अल्फा के बराबर होता है, सेक थीटा आपका कोसेक अल्फा के बराबर होता है। ये बराबर होते हैं दोस्तों, ठीक है। साइन कोस बराबर, टेन कॉट बराबर, सेक कोसेक बराबर। और जब दोस्तों ये बराबर होते हैं एक दूसरे के तो कितने का कोण बनाते हैं? 90 का। ये बात ध्यान रखना, चाहे साइन कॉस हो, चाहे टेन कॉट, चाहे सेक कोसेक हो, ठीक है। जब ये बराबर होते हैं तो कितने का कोण बनाते हैं? 90 का कोण बनाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर साइन और कॉस बराबर में है तो कितने का बनाएंगे? 90 का बनाएंगे। क्लियर है? तो देखिए सबसे पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं। कितना दे रखा है? थ्री एक्स माइनस का ट्वेंटी प्लस थ्री वाई दे रखा है, थ्री वाई प्लस का ट्वेंटी, ठीक है, बराबर कितना हो जाएगा? साइन और कॉस मिलके कितना बनाएगा? नब्बे, बराबर नब्बे हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? यहां पर माइनस का ट्वेंटी, यहां पर प्लस का ट्वेंटी, तो माइनस प्लस का कट गए। क्लियर है? कितना बचा? थ्री एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर नब्बे। तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ भी है, तो तीन कॉमन आ जाएगा बाहर, क्या बचेगा? एक्स प्लस वाई बराबर का कितना, नब्बे। क्लियर है। अब ये तीन से आपका नब्बे कट जाएगा दोस्तों, कितनी बारी कटेगा, तीस बारी कटेगा। तो x plus Y का मान कितना आ गया, तीस आ गया। आपसे x plus Y का मान पूछा गया था, तो x plus Y का मान कितना आ गया, तीस आ गया। बी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन से आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, एग्जाम में आएगा आप उसे सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, तरीका मैं आपको बता रहा हूँ सॉल्व करने का, एग्जाम में आएगा तो आप उसे करके आएंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक सौ दस मीटर लंबी रेलगाड़ी अट्ठावन किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रही है। इसी दिशा में चार किलोमीटर पर आवर की गति से जा रहे एक व्यक्ति को रेलगाड़ी कितने समय में पार करेगी। देखिए दोस्तों, एक रेलगाड़ी जा रही है कितने की चाल से, अट्ठावन की चाल से। ठीक है दोस्तों, और इसी दिशा में एक व्यक्ति जा रहा है चार की चाल से। ये चार भी किलोमीटर में है और ये आपकी ये भी किलोमीटर पर घंटे में है, दोनों ही चाल आपकी किलोमीटर पर घंटे में है। ठीक है, और जब एक ही दिशा में जाएं तो क्या करते हैं दोस्तों, अंतर कर देते हैं चालों का। बात क्लियर दोस्तों, जब आमने सामने से हों, ऐसे जाए और एक उसके सामने से आए तो उनको कर देते हैं प्लस। लेकिन जब एक ही दिशा में जाएं, जिस दिशा में रेलगाड़ी जा रही है उसी दिशा में व्यक्ति जा रहा है, एक ही दिशा में दोनों जा रहे हैं, तो चालों का क्या कर देते हैं दोस्तों, अंतर कर देते हैं। ठीक है, तो ये अट्ठावन किलोमीटर पर आवर है, ये चार किलोमीटर पर आवर है, इनका अंतर कर देंगे तो अट्ठावन में से चार कट जाएगा तो कितना बचेगा, चौवन किलोमीटर पर आवर चाल बचेगी। क्लियर दोस्तों, चौवन किलोमीटर पर आवर की चाल आपकी यहाँ पर बचेगी। लेकिन ये आपकी घंटे में है चाल और यहाँ पर क्या है दोस्तों, मीटर। तो आपको क्या है, चाल को भी मीटर बनाना पड़ेगा क्योंकि आपका जो आंसर है वो सेकंड में दे रखा है। क्लियर दोस्तों बात, तो इसको क्या करेंगे आप, मीटर पर सेकंड में बना लेंगे चाल को। क्लियर है, तो चाल कितनी है आपकी, चौवन की है। मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, पाँच बट्टे अट्ठारह से करेंगे। अट्ठारह से काट दो, अठारह तीन चौवन, तीन पंचे पंद्रह, तो पंद्रह मीटर पर सेकंड की आपकी चाल निकल के आ गई। क्लियर है, पंद्रह मीटर पर सेकंड की चाल निकल के आ गई। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, समय कितने समय में पार करेगी, समय पूछा है। तो दोस्तों समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल। क्लियर है, दूरी कितनी है, एक सौ दस की दूरी है तो आप एक सौ दस लिखिए। चाल कितनी है, पंद्रह की चाल है तो पंद्रह लिख लो यहाँ पर। अब इसे कटा लीजिए, इसे दोस्तों कटाएंगे, ये पाँच से कट जाएगा तीन बार, पाँच से इसे कटाऊंगा, पाँच दूने का दस, क्लियर, एक बचेगा, फिर से पाँच दूने का दस, बाईस बट्टे तीन हो जाएगा। तो बाईस बटे तीन ऑप्शन में नहीं है, तो इसे सही बटे में बनाएंगे। तीन सत्ते इक्कीस, तीन से इसे काटेंगे, तीन सत्ते इक्कीस कटेगा, एक बचेगा, एक ऊपर तीन नीचे। सात पूर्णांक एक बटे तीन सेकंड का क्या निकल के आ जाएगा, आपका समय निकल के आ जाएगा सात पूर्णांक एक बटे तीन। बी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूं सबकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, नौ लगातार आने वाली विषम संख्याओं का औसत तिरपन है, इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है? सबसे छोटी संख्या पूछा गया क्या है, कितनी संख्या दोस्तों, नौ संख्या है, वो भी लगातार। तो हम लगातार नौ संख्या ले लेते हैं दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ संख्या होगी लगातार। और इनका औसत कितना है, तिरपन। आपको दोस्तों एक चीज़ पता है, औसत क्या होता है, औसत होती है हमेशा बीच वाली संख्या। तो इस नौ में बीच वाली संख्या होगी आपकी औसत। तो बीच वाली संख्या कौन सी होगी, नौ संख्या है, तो बीच वाली संख्या ये होगी चार इससे इधर और चार इससे इधर, तो तिरपन होगी दोस्तों क्या आपकी बीच वाली संख्या। क्लियर है, कैसी बात है, नौ लगातार आने वाली विषम संख्याओं की बात है। तिरपन आपकी हो गई औसत बीच वाली संख्या, तो तिरपन के बाद क्या आएगा, पचपन, सत्तावन, उनसठ और इकसठ। तिरपन से पहले इक्यावन, उनचास, सैंतालीस और पैंतालीस। पूछा क्या, छोटी वाली संख्या, सबसे छोटी तो दोस्तों पैंतालीस होगी, तो पैंतालीस हो गया आपके सही आंसर। अगर सबसे बड़ी संख्या पूछ लेता तो इकसठ आपका आंसर हो जाता। और इसमें क्या क्या पूछ लेता है, पहली संख्या और लास्ट वाली संख्या, सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या का योग पूछ सकता है, सबसे छोटी संख्या सबसे बड़ी संख्या का अंतर पूछ सकता है, और सबसे छोटी संख्या सबसे बड़ी संख्या का गुणनफल पूछ सकता है। तो कुछ भी पूछ ले, तरीका आपको मैंने बता दिया। औसत होती है हमेशा बीच वाली संख्या। के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आके होंगे। धन्यवाद दोस्तों।